एक शहर में प्रतिवर्ष माता पिता अपने पुत्र को गर्मी की छुट्टियों में उसके दादा दादी के घर ले जाते, दस से बीज दिन सब वही रहते और फिर लौट आते, ऐसा प्रतिवर्ष चलता रहा, बालक थोड़ा बड़ा हो गया, एक दिन उसने अपने माता पि समझाते हुए अनुमती दे दी, जाने का दिन आया, पिता बालक को छोड़ने स्टेशन गए, ट्रेन में उसको उसकी सीट पर बिठाया, फिर बाहर आकर खिड़की में से उससे बात की, उसको सारी सावधानिया फिर से समझाई, बालक ने कहा कि मुझे सब याद है, आप च जेब में रख लिया, पिता ने हाथ हिला कर विदा किया, ट्रेन चलती रही, हर स्टेशन पर नए लोग आते रहे, पुराने उतरते रहे, सबके साथ कोई न कोई था, अब बालक को अकेला पन लगने लगा, अगले स्टेशन पर ट्रेन में ऐसी शक्सियत आई जिसका चेहर बहुत ही भयानक था, बालक पहली बार बिना माता पिता के, बिना किसी सहयोगी के यात्रा कर रहा था, उसने अपनी आखे बंद करके सोने का प्रयास किया, परंतु बार बार, वो भयानक चेहरा उसकी आखों के सामने घूमने लगा, बालक भयभीत हो गया, रुआसा हो गय उसने जेब में हाथ डाला, हाथ काप रहा था, पत्र निकाला, लिफाफा खोला और पढ़ा, पिता ने लिखा था, तू डर्णा मत, मैं पास वाले कमपार्टमेंट में ही हूँ, इस गाड़ी में बैठा हूँ, बालक का चेहरा खिल उठा, सारा डर काफूर हो गया, जीवन भी ऐसा ही है, जब भगवान ने हमको इस दुनिया में भेजा, उस समय उन्होंने हमको भी एक पत्र दिया है, जिसमें लिखा है, उदास मत होना, मैं हर पल, हर शन, हर जगे तुम्हारे साथ हूँ, पूरी यात्रा तुम्हारे साथ करता हूँ, केवल तो मुझे स्मरण मैं एक पल में आ जाऊंगा, इसलिए चिंता नहीं करना, घबराना नहीं, हताश नहीं होना, चिंता करने से मानसिक और शारिरिक दोनों स्वास्ति प्रभावित होते हैं, परमात्मा पर, प्रभू पर, अपने इश्ट पर हर शन विश्वास रखे, वो हमेशा हमारे साथ है हमारी पूरी यात्रा के दोरान, अंतिम सांस तक, बस इसी एक एहसास को ही कायम रखने का प्रयास करते रहना है, सब कुछ उस परमात्मा पर छोड़ दे, जिसकी मर्जी के बिना, एक पत्ता भी नहीं हिल सकता